हेलो प्रेंट्स आपका भहुत बहुत स्वागत है मेरे चानल वाईशालीस क्रोशे में आज हम ब्यूटिफुल फ्लावर एरिंग सिखने वाले हैं इसी बनाने के लिए हम पॉट्टन थ्रेड का यूज़ करेंगे योलो कलर शेड्स में ग्रीन कलर और लीव प्लायर शीजर फैबरी ग्लू पॉइंट सिक्स एमेम का हूग हम यूज़ करेंगे गोल्डन रिंग, एरिंग हूँक, जम्पिंग रिंग्स, गोल्डन बीड्स, यलो कलर की स्मॉल बीड्स, ये लटकन बनाने के लिए हमें क्रिस्टल, और ये गोल्डन बीड एंड हेड़ पीन, ये सब हम यूज़ करेंगे, सबसे पहले हम ये फ्लावर बनाएंगे, फ्लावर बनाने के लिए हम कॉटन थ्रेड लेंगे, हमने रिंग बना दी है, चैन टू करेंगे, दो चैन लेंगे, अब हमें ट्रिपल क्रोशे करने हैं तीन, त्री ट्रिपल क्रोशे करेंगे, नेक्स्ट, प्रिपल क्रोशे करatore, जस तोpta हमुरी करेंगे, ये रिंग ट्रावर में तरावर लेदय करेंगे, त्रावर रिंगंगे, तर्प शैन करेंगे, तेन तरी टकर मेंगे, त्री रिंगर के ट्रिया Storage, लेंगेаки पामेंगे, इहा बिया तन आावर बनाने हैं, तरावर, एंड थर्डिपल क्रोश्य चेंटु और श्लिप स्टिच करेंगे इस तरह हमने फर्स्ट पेटल हमारी बना ली है चेंटु अगेन हम थ्री ट्रिपल क्रोश्य करेंगे चेंटु स्लिप स्टीच त्री पेटल्स बनाएंगे हम चैन टू त्री ट्रिपल क्रोश हमने बना लिए चैन टू एंड स्लिप स्टीच एक चैन करेंगे दागा कीचिनेंगे दागा कट करेंगे दागा कीचिनेंगे इसे हमारा फ्लाबर तयार है इन दोनु दागों को हम पीछे की और निकाल लेंगे बैक साइड से एक दागे में हम गोल्डन बीड इंसेट करेंगे इसे और यह अभी बैक साइड से निकाल लेंगे इस दागे को हमने सेंटर में बीड लगा दिया है अब यह दोनु दागे हम पीछे की तरफ बान लेंगे इनकी नॉट कर लेंगे यहां पर अभी इस फ्लावर के बैक साइड में हम ग्लू अपलाई करेंगे बीड से उसे शेप देंगे इस तरह हम हर एक पेटल को हम इसे बीड की मदद से शेप देंगे इस तरह हमने हमरा फ्लावर बना लिया है इस तरह हमने और तील फ्लावर बना लिया है फ्लावर हमने टोटल बना लिया है अब हम लीप बनाएंगे ग्रीन कलर का थ्रीड लेंगे स्लिप नॉट करेंगे चैन फाइए चैन फाइए वन तू तू त्री फोर और फाइए फाइए चैन बनाएंगे सेकंड चैन पर स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह नेक्स चैन पर सिंगल क्रोशी नेक्स चैन पर हाप डबल क्रोशी नेक्स चैन पर सिंगल क्रोशी और इस लास्ट चैन पर हम स्लिप स्टिच करेंगे इसे यह हमारा एक लीफ तैयर हो गया इसके साथ हमें और एक लीफ बनाना है फाइए चैन करेंगे करेंगे 1,2,3,4,5 2nd chain पर स्लिप स्टिच next chain पर सिंगल क्रोशे, नेक्स्ट चेन पर हाप डबल क्रोशे, उसी तरह हमें ये लीप बनाना है, नेक्स्ट चेन पर हम सिंगल क्रोशे करेगे, नेक्स्ट चेन पर लास यहां पर, स्टिप स्टिच करेगे, इस पत्ते के यहां से भी, एक स्लिप स्टिच करेगे, एक चेन करेगे और धाका, खीच लेंगी, कट करेगे धाका, इस तरह हमारे, हमारे, पत्तो का पेर तैयर हो गया है, लिफ का, इनकी बैक साइड पे हम ग्लू अपलाए करेंगे, स्प्रेड करेंगे इसे, यह हमने लिफ बना लिया है, और एक पेर हम बना लेंगी, लिफ का, इस तरह हमने, यह लिफ्स बना लिये है, और यह फोर फ्लावर समाइगे, हमने बना लिये है, अब इस तरह के हमें कलिया बनानी है, इस तरह, ग्रीन कलर के थ्रेड में हम, यलो कलर का बीड इसे इंसेट करेंगे, इस तरह, यह पर हम ऐसे, ऐसे कट करेंगे, इसे रोल करेंगे, इसे, ग्लू लगा कर हम, ऐसे, रोल करेंगे, यह हमारी, यह हमने बर्ड बना लिया, फ्लावर के लिए, इसे हमें, ऐसे दो पेर बनानी है, अब हम, इस रिंग को बनाएंगे, यहां पर हमें यह, इस लूप को, क्लोस करना है, अब इस रिंग को हम, सिंगल क्रोशी से कवर करेंगे, सबसे पहले, सिंगल क्रोशी करने है, अब क्लूशी करेंगे, आपके गलिया ग्लावर के चल्दी करेंगे, शूशी करेंगे, प्लावर के लूशी करेंगे, इस रिंग। कि अपे गलुलर एंगी इस तरह हम फिक्स करेंगी आपी और आगी सिंगल क्रोशे करते जाएंगी पूरी रींग को हम कवर कर लेंगी सिंगल क्रोशे से बस्का लाएंगी और आगी सिंगल को लुटत का योाई एचित जाएंगी सिंगल काईएंगी सिंगल क म reservoir इस तरह हम पूरी रिंग को कवर कर लेंगे यहां तक सिंगल क्रोशे से इस तरह हमने रिंग को सिंगल क्रोशे से कवर कर लिया चेन मन करेंगी और धागा करेंगी इस धागे को हम इसे रोल कर देंगी तक हमारी रिंग तयार है इसकी सेंटर में हम यहां पर हम जंप रिंग लगाएंगे इस तरह हमने जंप रिंग लगा दी यहां पर अभी यहां पर हम फ्लावर लगाएंगे इस रिंग के दोनों साइड़ ग्लूस से हम इन फ्लावर को लगाएंगे इस रिंग आप दोनों तरप हमने फ्लावर लगा दी दोनों तरप से लीफ लगाएंगे यहां पर प्लावर लगाएंगे अविप्डिय गुशता नहीं कर दोनों से लुशता हम कर दोनों पुशता हम लगाएंगे यहां लगाएंगे यह जे जोनों तरप इस तरह हमने दोनों तरप से लिप लगा दिये हैं इस लिप के उपर हम कली लगाएंगे इस तरह लाएंगे जाँटी कर दो सकती दो सकती दो कर दो से तो अब ये दू फ्लावर्स हम दोलो तरफ लगाएंगे बडेंगे प्लावर्यांस ये प्लावर्यांसी जो दो ये प्लावर्यांसी इससे थोड़ा ड्राय होने देंगे, ड्राय होने के लिए छोड़ देंगे, इस तरह हमने यह एरीन बना लिए, अब हम लेचे लेटकन बनाएंगे, हेड़ बिन में गोल्डन बीड इंसेट करेंगे, इसका लूप बनाएंगे, इसको अटेच कर देंगे, जो रिंग हमने लगाई थी, उसमें, इसको अटेच कर देंगे, पैक कर देंगे, एरिंग हुक लगाएंगे पी, इस तरह हमने, पैरिंग बना लिया, फ्लावर एरिंग पैनने के लिए तयार है, सो फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी, यह कमेंट करके जरूर बताईएगा, और मेरे चैनल को लाइट, शेर, सब्स्राइब जरूर करिएगा, ट्युक्ट अधको अच्त्स, झाल झाल